हाले अब्रीबन वेलकम टू मैं यूट्यूब चैनल मिनाक्षी मैंस क्लासिद इन इस वीडियो वी डू कोश्चिन नंबर फॉर और वक्षित नंबर सिक्स चैप्टर नंबर फॉर्टीन मैंसुरेशन ऑफ क्लास एट्थ कोश्चिन नंबर फॉर की एक बस स्टेट्मेंट र अगर father became an icon श्यांटि कर दोदा इसलेंट्रिकल व कन रीडियेस यह ने पर सिलेंड्रिकल शेप है और यह थी तmental फॉर्डेशन भीय तो मैंने으ं इस में लिख लिखला यह नहांपर भी आप लिख दो या प मैंने से उन्हें ऩोर अरो radius को आप किसे रिप्रेजेंट करते हो radius को आप small r से रिप्रेजेंट करते हो और वो आपको कितना दी गई है radius 4 meter find its height if it contain 1408 kilolitre of oil, अब आप देखो find its height अब मुझे नहीं पता इसकी height कितने है height को हम h से लिखते हैं तो मैं यहां लिखते हूँ let height is equal to h find its height if it can contain 1408 kilolitre of oil यह जो container है आपने इसके अंदर oil डाला तो इसके अंदर कितना oil आया है 1408 kilolitre अब यह इसके अंदर इतना oil आया है अब आप किसी container को जैसे oil से fill कर दिया तो oil fill करना आपने पूरे container को भर दिया है इसको fill कर दिया है तो कुछ चीज उसके अंदर डाल देना हो कि उसको पूरा completely fill कर देना तो fill करना क्या होता है उसका volume होता है तो हमें यहां दिया गया है volume of oil can oil can है यह आपका और इसका volume आपको दिया गया है 1408 kilolitre दिया गया है ठीक है अब आप volume देखो oil can है वह आपको किस टाइफ का सिलेंडरी कर ला है ठीक है अब आपको volume find करके दिया गया तो यहां से देखो volume का formula क्या होता है अब ही फिलाल देखो मैं इसको यहीं पर ऐसे लिख रही हूँ kilolitre लिख रही हूँ volume of oil can की shape कैसी है cylinder कर ला है तो मैं यहां cylinder ही लिख देती हूँ इसको ठीक है 1408 अब की बार मैं यहां kilolitre नहीं लिख रही हूँ क्यों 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 जो आपकी radius है वो आपकी meter में है लेकिन यहां पर जो आपका volume है वो आपका kilolitre में दिया गया है अगर आपका कहीं पर ऐसे kilolitre लिखा गया है तो आप उसको यहां से हटा कर आप उसकी जगह देखो 1 की जगह 1 है kilolitre की जगह क्या लिखा हो है meter cube तो आप इस kilolitre की जगह आप क्या लिख सकते हो meter cube ठीक है अब आप देखो अब आपका question easy हो जाएगा क्योंकि volume भी आपका meter में है और आपकी radius भी meter में है अब cylinder का volume का formula क्या होता है pi r square h is equal to 1408 pi की जगह लिखेंगे 22 by 7 radius का square है अब radius आपकी इसमें 4 meter है तो हम यह लिखेंगे 4 into 4 और height आपकी यहाँ पर दी नहीं गयी है तो height की जगह मैं h लिखूंगी 1408 मुझे यहाँ से जो height है उसका answer find करना है तो इसको तो मैं यहाँ left में लिख रही हूँ और इसके अलावा यहाँ और जो भी कुछ लिखा गया है मैं इसको यहाँ से हटाकर इधर right side लेके जाऊंगी 7 नीचे है तो 7 उपर आएगा 22 4 और 4 यह उपर है तो यह कहां जाएंगे नीचे 22 4 into 4 अब आपको इसको जितना ज़्यादा आप cancel कर सकते हैं इसको cancel करना है ठीक है अब आप यहाँ से देखो मैं इसको cancel कर रही हूँ 2102 2102 ठीक है 27014 0 as it is 248 ठीक है अब इसको मैं 11 से cancel कर देती हूँ हो जाएगा 111011 11 की टेबल में 70 नहीं आता लेकिन उससे छोटा नमबर 66 आता है 116066 तो 70 में से 66 माइनस कर गए तो 4 आएगा 4 और 4 44 114044 एक चीज में आपको और बता दूँ कि आप कोई जरूरी नहीं है कि जिस टाप से मैं इसको cancel out कर रही हूँ आप वैसे ही cancel करें आप जिस भी method से cancel करना चाहते है आप उसको वैसे cancel करें कोई इसमें दिक्कत नहीं है 4104 4104 यहां से टूर आ जाएगा 24 46024 4104, 44016 तो H हमारी आ जाएगी यहां से मेरे पास 4 और 7 बचे है means 4 multiply 7 ठीक है तो आपकी height कितनी आ जाएगी therefore height is 470028 और यह आपका meter में चल रहा है तो आपका यह answer में क्या जाएगा meter तो आपकी जो oil can है आपकी इसकी height कितनी आ गई है 28 meter तो यहां पर मैंने आपको इसमें question number 4 करवाया है आपको question 4 में जो एक important चीज़ा ध्यान रखने वाली वो यही है कि आपको इस kilo liter को पहले meter cube में convert करना होगा next है हमारा question number 5 question number 5 में देखो क्या दिया गया है the radius and height of a cylinder are in the ratio 5 ratio 7 and its volume is 550 meter cube find its radius देखो इस question में आपसे radius और height दोनों पुछी जा सकती है तो यहां सी देखो पहले उन्होंने बताया अच्छा यहां सी देखो the radius and height of a cylinder are in the ratio इसकी जो radius है r और जो इसकी height है उनकी ratio दी गई है अब पहले तो हम यहां let करेंगे let radius is equal to r height is equal to h हमने let कर दिया कि radius को हम r से represent कर रहे हैं और height को हम h से represent कर रहे हैं ठीक है अब हम इस question में क्या दिया गया है जो आपकी radius है radius and height जो आपकी radius और height है over cylinder r इंदा ratio की radius और height की जब आप ratio find करेंगे तो वो ratio आपकी कितनी है 5 ratio 7 मैंने आपको पहले भी ऐसे question करवाये थे और आपने 7th class में भी ऐसे बहुत सारे question किये होंगे आपको पता है जब भी आपके पास ratio में कोई चीज दीगे है तो आपको उसे let करना पड़ता है ठीक है let यहाँ से यह जो radius है let radius radius r आपकी क्या आजाएगी radius के लिए 5 है तो आप इसको लिखोंगे 5x therefore जो आपकी height है height h वो आपकी कितनी आजाएगी r के लिए 5 था तो 5x लिख दिया h के लिए 7 है तो हम इसको लिख देंगे 7x direct 5 और 7 लेके मत करना उसे question में आपकी गलती हो जाएगी आप ऐसा मत करना कि radius is 5 and height is 7 क्योंकि radius और height हमें 5 और 7 नहीं दी गई है वो ratio दी गई है तो ratio का question जब भी आए आप इसको 5x और 7x let करेंगे ठीक है एक को let किया दूसरा आपने आप आ गया ठीक है अब हमें इसमें दिया गया है volume is 550 cm cube यहां मुझे यह निकाल के दिया गया है volume of cylinder volume of cylinder मुझे दिया गया है यहां पर question में निकाल के दिया गया है 550 centimeter cube ठीक है अब मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर किसी का volume वोल्यूम निकालके दिया गया है तो आप उस वोल्यूम की जगह उसका फोर्मला राइट कर दो तो सिलेंडर के वोल्यूम का फोर्मला होता है अपाई आको उसमें क्या करना है पाई की जगए और एट की जगह लिखेंगे 22 by 7 आर आपकी कितनी है 5x और स्कूर होने की बजासे इसे मैं 5x into 5x लिखूंगी और हाइट मेरे पास 7x तो मैं इसको लिखूंगे 7x equal to 550 है अब आप यहाँ से देखो इसको और solve करेंगे जितना ज़्यादा हम solve कर पाएं यहाँ से देखो 22 by 7 मैंने यह 5, 5 और 7 यह आगे लिख दिये 5, 5 और 7 और यहाँ पर देखो x, x और x हैं इनके साथ multiply में हैं यह 5 x का meaning होता है 5 multiply x, 5 multiply x और यहाँ 7 multiply x तो यहाँ पर और साथ में कहा है x multiply x multiply x is equal to 550 ठीक है मैंने 5, 5, 5 5, 5 और 7 आगे लिख दिये हैं x, x, x पीछे लिख दिये हैं बाप यहाँ से देखो x multiply x multiply x क्या होगा x raised to power 3 आ जाएगा यहाँ से 550 यह जो इसके x के अलावा यह जो चीज दिये हैं हम इस सब को कहा ले जाएंगे right में 7 नीचे से कहां चला जाएगा उपर 22, 5, 5, 7 अब उपर हैं तो यह कहां जाएंगे 22, 5, 5 and 7 अब आप इसको cancel करो जितना ज़्यादा cancel कर सकते हैं उसको cancel करो 7, 1, 0, 7 5 से इसको cancel करो 5, 1, 0, 5 5, 1, 0, 5 5, 1, 0, 5 and 0 as it is 5, 1, 0, 5 5, 2, 0, 10 तो यहां से 1 बचे का 10 बन गया अगे 5, 2, 0, 10 और 22 से 22 cancel हो जाएगा 1 पर तो यहां से देखो x raised to power 3 मेरा क्या आया है यहां से उपर से भी सब कुछ cancel हो के 1 है और निचे से भी सब कुछ cancel हो के 1 है तो 1 आया है तो मैं यहां से देखो यह जो x cube है अब 1 को हम 1 cube भी लिख सकते हैं क्योंकि देखो 1 multiply 1 multiply 1 करके 1 ही आता है ठीक है तो हम 1 की जगा 1 का cube भी लिख सकते हैं अब left hand side और right hand side बिलको लिख विला है power power के विला है 3 3 तो x हमारा किस के base को compare कर लेंगे तो x हमारा किस के विला जाएगा 1 x की value कितनी आगी है 1 अब हमें इसमें से बतानी है question देखो एक बार find its radius ठीक है तो मुझे यहां से radius find करने है तो मैं यहां लिखोंगी therefore radius ठीक है मैं यहां इस question में radius और height दोनों ही find कर दोंगी radius and height दोनों ही लिख रही हूँ radius को मैं r से represent कर रही थी और height को h से अब आप अपने question में यहां देखो आपकी radius है 5x और height है 7x तो हम यहां लिख देते हैं radius थी हमारी 5x और height थी 7x तो यहां लिखो 5 और x की जगह मुझे answer में क्या लिखना है यहां पर 1 ठीक है तो 51005, 71007 तो आपकी radius तो आगिया 5 cm और आपकी height आगिया 7 cm अब आप यहां देखो कि cm क्यों लिखा है क्योंकि volume आपका cm cubic में था तो हमें इसके पीछे cm लिखा है यहां cm cube मतलिखना क्योंकि radius और height आपकी एक measurement होती है एक length के type से होती है और length हमेशा meter या cm में होती है इनकी power नहीं लिखने है तो therefore आपका answer आजाएगा radius is 5 cm और height आजाएगी 7 cm आपकी दोनों answer आजाएगी आपके book में सिर्फ radius पुछी गई है मैंने height भी आपको निकलवा दिया क्योंकि कई बार paper में आपसे पुछा जाता है find height तो height को हम यहां से find कर सकते हैं यह मिन थोड़ा सा extra करवा दिया आप चाहों तो radius तक ही find कर सकते हैं तो यहां पर इस वीडियो में मैंने आपको question number 4 and 5 करवाया है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को like करें मेरे channel को subscribe करें और अपने friends के साथ share जरूर करें इस chapter की जितनी भी वीडियोस हैं उन सभी वीडियोस की playlist का link मैंने आपको description में दिया है और pdf का link भी मैंने आपको description में दिया है आप वहाँ से उनसे help ले सकते हैं pdf मतलब मैंने इनके यह जो notes हैं इनकी मैंने photo click करके वहाँ pdf बना के डाले हैं आप वहाँ उनसे भी help ले सकते हैं thank you so much